शिकार करो, शिकार करो, क्रूर ताको, दुष्ट कर्मों को, अमानुष्ट ताको, गुंडा करदी को, तुम छोड़ो मत, शिकार करो, शिकार करो शिकार करो, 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 शि हुआ है जेल के Recreation Hall में जो function हो रहा था वहाँ से 11 कैदी भाग गए हैं। कंट्रोल रूम में इनफॉर्म करो हैलो! सर जो कैदी भागे हैं उन्हें शहर के बाहर इट के भट्टे के तरह भागते वे देखाएं। जेलर धर्मा कहां है? जेलर धर्मा कहां है? अन्द कर दो दुष्टाचार का अत्याचारों का अमानुष्टा का अन्याय करने वालों का राक्षस बने मानवों का भस्मा सुर्बन के अत्याचार करने वाले दैत्यों का हिन्सा करने वालों का हिला दो जुका दो गिरा दो खत्म कर दो इन असुरों का तु असुर्बन के शिकार कर कर पड़ाइज कुस्त है मेरी जेल से भागना चाहते हो कितनी दूर जाओगे कितनी कितनी अउम मेंरक मयापद। जाओगेाट। कि अ कि अ कि अ कि अ कि अ Zahlen कि अ अ अ यह जब में प्रक्रन करते हैं याँ झाँ लाँ युद्ध कर ले तुई वीर है हिम्मत तुझ मैं ही वसी वीरा मार बापियों को भगाया, मार दुस्टों को दून भगाया दुच्चे जोट कराया, उनको मार मार के तून भगाया या एक खातिर लणने वाला, जुल्मुक अंत करने वाला चोर डाकूओं का विनाशी हिम्मत वीर है युद्ध कर ले तुवीर है शिकार गर ले असुरा, दुस्तों को मार दे असुरा युद्ध कर ले वीरा, रण भूमी तेरी वीरा आगे बड़ो सुरा, पापों का अंद जूरा खलतिया माव गरने वाले धर्मात मा हो तुम मुश्किलों से टकर लेने वाले त्रिनत धारी आखों में चिंगारी आग बबूला तुम हो जाते वीरा हो तुम वीरा, वीरा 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 अला करने में पीछे हटते नहीं पूराई को तुम कहीं देखते नहीं यायक तुम अपनाने वाले अन्यायका खत्मा करने वाले मार बापियों को बगाया, मार दुस्तों को दून बगाया, उच्चे जो टकराया, उनको मार मार के दून बगाया जाएक घातिर लणने वाला, जुल्मों को अंत करने वाला, जोर डाकवों का विनाशी हिम्मत वीर है युद कर ले तू वीर है, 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 युद कर ले तू शादा सुबे से अब तक तीन वक्त कर खाना हमने इन लोगों को दिया और संडे का दिने को सीख लेंगे सोचके इनको सुधाने की कोशिश कर रहे हम लोग और उन्हें भागने का प्लान बना लिया सर ये नहीं बदलेंगे बदलना इतना आसान नहीं है जेल में आने वाले दोश्यो तो ये लोग उनको ये बदल देंगे ये लो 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 चे किलोमीटर भी नरू के भागा था ना ठक गया होगा भागने का मतलब गलतियां दोराना होता है कहां तक भागीगा हां दस दिन में रिहा होने वाला है तो भागने की क्या ज़रूरत थी मेरी माने भचेगी सर औस तक मैं जीर रहा था अपनी माँ के लिए मैंने इस यूनि इन रीडर को जान बुझ के नहीं मारा था यूनिन के जगड़े खत्म करवाने के लिए मेरे मालिक ने यह काम मुझसे करवा है ता सब उसने कहा था कि अगर मैं यह काम करूंगा तो वह म कारण गलतियों को सुधार देगा सजा से नहीं बचाएगा जो भी हो तुमने गलती की थी अपने आप पर भरोसा रखना था दूसरों पर नहीं यही तुम्हारी समझ से है मादव उसकी मां और उस फैक्ट्री ओनर के बारे में पता करो ओके सर उसकी मां का ऑप्रेशन करवा दो ठीके साब सुप्रेटेंडिन के बारे में कुछ पता चला उनका अलसर का आप्रेशन हुआ है तीन हफ्ते तक रश्ट में रहेंगे हलो हलो धर्मा कहां हो तुम जेल में कुछ पंचियों के पर निकलाएं उन्हें काट रहा हूं मेरे चाचा जी अवे भी निकले हैं यार कहां मिलने वाले वही रावापूर रोड प्रशांथ होटल में मैं देख लूंगा अरे धर्मा ये साब बात छड़ो यार मेरी बात कि यह नहीं सुध्रेगा है चलो चलो तुम आगे चलो रुकिये रुकिये वहां लगाओ गाड़ी को वहां लगाओ वहां लगाओ चलो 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 हां गलास नीचे कीजिए ना आप से कुछ काम है पांच मुन रू के सब कर दो कर दो कर दो कर दो कि नमस्ते सर नमस्ते मेरा नाम धर्मतेजाए प्यार से मुझे धर्मा बुलाते हैं मैं इस शहर की सेंट्रल जेल में जेलर का काम कर रहा हूं मैं चितोड का रहने वाला हूं मेरे माबाब आप यह सब मुझे क्यों बता रहे हैं और आपने मेरी गाड़ी क्यों रोकी आपको एक बात बतानी है सर वो आपको पसंद आया ना आये लेकिन आपको सुनना ही पड़ेगा मैं आपकी बेटी से शादी करना चाहते हूँ आप कोई और लड़का मत ढूने सारी का रुको लगता है महौल गरम है ठंड़ी हो जाएए आप भी पीजिये सर लीजिये ना लीजिये सर दिमाग ठंड़ा हो जाएगा तुम इने पहले से जानती हो हम तीन साल से एक दूसरे को चाहते हैं आप ठी यूर्ज नहीं फाइव यूर्ज धर्मा कॉलेज में मेरा सूपर सीनिय था तुम चुपरो सारी का तुम तो सच दच कर लड़का देखने निकल पड़ी थी हमारे बारे में इनको पहले ही बता कर लिया है और इसकी सादी उसी से होगी आप इसकी शाधी अपनी मर्जी से नहीं उसकी मर्जी से कराईए देखो सारीका की शादी के लिए मैंने औल लेड़ी निरने ले लिया है तुम ने बीच रास्ते पर डिसकुशन शुरू किया है न वो यहीं पर चोड़ दो ़ो क्योंकि मैं आपकी इज़द करता हूँ तो आप भी मेरे जजबातों को समझे और जो टाइम मैंने आपका वेस्ट किया है उसके लिए सॉलिए चाचा जी सारिका के लिए धर्मा से बहतर पती कोई नहीं मिल सकता मैं धर्मा को अच्छी तरह से जानता हूँ अभी अभी कमिशनर ओफिस में मैंने अपने दोस्त से बात किये उसका चरितर पूरा पता चल चुका है उसने जो पांच मिनट बाद की मुझसे मैं समझ गया हूँ कि वो क्या है सब कुछ जानते हुए अपनी बेटी की शादी उससे नहीं करवा सकता मानता हूँ वो गुसे वाला है लेकिन उसने अपनी जिन्दगे में बहुत दुख सहय है चाचु जब नौ साल का था तभी उसने बहुत कुछ खो दिया था राजनीती के जगणों में उसके माबाब को बीच सड़क पे बुरी तरीके से मार दिया गया था चाचु और जिन्हों ने मारा हो छे मेने में भार आ गए उसने उस अन्याय को सहन किया है अकेला बढ़ा हुआ है इसलिए किसी की छोटी सी भी गलती बरदाश्ट नहीं कर पाता सुनो बेटा वो तुम्हारी नजर में सही होगा लेकिन मेरी नजर में सही नहीं है मैं गाओ जाके उस लड़के वालों से बात करके तुम्हें फोन करता हूँ यहां सारिका का कोर्स खत्म होने तक तुम इसका खयाल रखना बेटा कहा हो तुम यहां काम कर रहा हूँ मैंने पूछा इस वक्त कहा हूँ सुपरिंटेंडेंडिन्स आप से मिलने अस्पताल जा रहा हूँ हाँ हाँ जाओ उनीसे मिलो मुझ्झे यहां फसा कि अपना काम आराम से कर रहे हूँ पता है पिताजी कितने गुस्से में है उ डिर बात करने वाले और तुमने ये क्या किया बीना बताए सिधे बात करें कभी न कभी तो उनको बताना भाई तुम तो बताओंगी ने तो मैंने बता दिया हाँ पर अभी बताना जरूरी था क्या अच्छा छोड़ो शाम को मिल रहे हो ना सारी का मैं बाद में बात करूं ये भी ना शिह वहां आओ आओ कभी आओ मैं कभी नहीं हूँ सर आप जिश्य लोग बनने जिंख देते हैं अरे अब मैंने क्या किया है बोलो थे लेकिन ले ली तो आपने तो लीव लेते ये को कि rookे कभी मेरे तो बस एक ही इच्छ है कभी न कभी कभी बनना है मेरे अंदर जो भावन आये हैं उन सब को लिखके किताब बनाऊंगा आप देखते रहिए तुम्हारी आशाय और आवेश्ट दोनों एक नहीं हो सकते धर्मा आत्मी बाहर दिखते हैं सर कभी अंदर होता है यह सब हाथ की टांग भी तोड़ दी अरे लोगों के साथ जरा मुह से बात करना भी सीखो धर्मा मुह से बोलने से ज्यादा हाथ का बोलना ज्यादा याद रहे जाता है सर मेरी नजर में गुड़ीज बैड सर जूस लीजे सर थोड़ा तो सूचो हम जो नौकरी कर रहे हैं वो सरक उनका कहना है कि तुम रक्षक नहीं एक राक्षस हो उनके ओफिस में तुमारे ही चर्चा चलती है मैंने जान बुझ कर कोई गलती नहीं किये वैसे अन्याय का अंद करने वाले को भगवान कहते हैं वही का मैं कर रहा हूं तो मुझे राक्षस कहते हैं मैं कुछ नहीं कर सक सकता सर अब चलता हूं सर बस आप जल्दी से ठीक हो जाएए धर्मा तुमसे बात कहना चाहता हूं हमेशा जो सोचते हो वो नहीं हो सकता ध्यान रखना ओके सर कलो इन सबको नीचे अतारो चलो आओ तो अभी तक बैठा क्यों है चल चल बार निकल चल चलो अंदर हम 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 चली करो हम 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 चलो आगे बड़ो मैंने इस तरह उसको मार दिया हम हम चारली यह इस जिल में क्यों आया है इस अब बूर्णिक सर यह रही फाइल इसका नम प्रभाकर है सीथाबुर चोरी में पकड़ा गया था पांस साल के कैद हुई है इसे बीब लॉक में डाला यह सामभा है बड़ा गुंड़ा है एम्मेले कांतरौव इसे तीन साल के कैद हुई है ए ब्लॉक नाम है पंडित कमलेश चीट फंड चीटिंग केस दस साल के कैद हुई है बी ब्लॉक यह विजेवाड़ सब जेल से यहां शिप्ट हुआ है नाम है चंदर शेकर एलियास चार्ली दिलीब कोटा मर्डर केस में दोशी पाया गया पांच साल पर फांसी की सरह सुनाई गई प्रेजिद्ट के पास शमा याज नाइगा जी भीजी गई लेकिन अभी तिक पेंडिं मिलने पर भी इस सिस्टम में पांच साल जी चुका है तो यहीं बहुत ज्यादा है शमा अभीक इंसानों के लिए होती है तेरे लिए नहीं मैं मरूंगा नहीं जिन्दा रहाए जो जीने नहीं देता है उसे जिन्दा रहने का अधाव यह सर इसे अलग से डी ब्लॉक में ड अधा थे क्या नहीं थे इससे मुझे कोई लेना देना नहीं लेकिन एक बार जब अंदर आ गए हो तो इस जेल के जो नियम है उनका पालन करना होगा मादो सेर चलो चलो सब लो इंडिया के बड़े-बड़े डाइमंड मर्चन में एक चंदर शेखर अल्यास चारली उमर में छोटा है लेकिन दिमाग बहुत देश पश्पन में इमा गुजर गई थी तो बाप से दूर रहकर के फला पैसों की कोई कमी नहीं थी जिसकी वज़े से बिगड़ गया चारो तरफ लड़कियां हाथ में पैसा गर्म दिमाग गलती करने का साहस बच निकलने का साहस ये सब चारली की यादते थी चारली का पिता दिलिप कोटा बाप से ज़्यादा नाम कमाएगा सोचा था दिलिप कोटा ने लेकिन चारली को नफरत है तो वो दिलिप कोटा की दूसरी बीवी भारती देवी से और उनके बच्चों से पहली बीवी के गुजरने के पात साल बाद घरवालों ने जबरदस्ती करके दिलिप कोटा की शादी भारती देवी से करा दे जायदाद में हिस्सा अससाइटी में इनका नाम उनके साथ माटना चानली को बिलकुल पसंद नहीं था इसलिए उसके पिता के साथ भारती देवी परिवार का कोई संबन नहीं है ये साबित करने के लिए फेक पेपर्स बढ़वाए थे दिलिप कोटा के गुजर जाने के बाद भारती देवी और उनके बच्चों को अंतिम करिया में आने नहीं दिया था चार्ली ने भारती को ये सब सेहन नहीं था और उसने चार्ली पर लीगल कारवाई कर दी कोट ने ये फैसला दिया कि चार्ली के साथ साथ ये भी दिलिप कोटा के परिवार के हिस्सा है उन्हें भी जादाद में हिस्सा मिलना चाहिए ये है कोट अटरब, वाट इस दिस? उनका कोई हग नहीं जादाद पे, प्लाड़ी जामिट ये बात चार्ली को बिल्कुल सहन नहीं होई, वो पहले ही घुस्से वाला था, इस हार को वो परदाश्ट नहीं कर पाया और एक दिन घुस्से में भारती देवी के घर जागा है हारे मेरी बात मचता मतले केस करती हैं चड़ो चप्र तेलिकोटा कही कि वाली साथ सिर्फ पैदा हमेंसे कि भगतार चारता ही तो अ शोला आए पाय माट पार सो आच आखहले अपार रहना चाहिये था तुम जैसे और तो तुम्हें मैं ज़्दाद में हिस्सा दूंगा उसके बाद उन्हें कोई पहचार ना पाए उनके टुकड़े टुकड़े करके जला डाला था उसने भारती देवी अपने बच्चों को ढूनते ढूनते पुलिस के पास पहुचे तो वहाँ उसे जली हुई लाशों का पता चले लिपकोटा के परिवार के बारे में सुनकर सारा शेहर शौक था पुलिस ने चार्ली पर केस फाइल किया था दोनों पक्षों के बाद विवाद सुनने के बाद और सारे सबूतों को जाच करने के बाद चंदर सेकर अलियास चार्ली को ये अदालत दोशी मानती है उसने अपने परिवार के सदे से ममता लक्ष्मी पवन और राश्री देवी को बड़ी कुरूरता से मारने वाला ये चार्ली समाज के लिए बहुत ही खतरनाक है इसलिए आईपीसी के धारा 302 और 303 के तहट इस केस को रेरेश्ट आप दर रेर के समझ कर ये अदालत चार्ली को फासी की सजा सुनाती है नमस्ते मेरा नाम यामीनी है वेलकम जो एन टीवी नमस्कार माता जी आपके परिवार में जो हत्याएं हुई है उनकी वज़े से राश्ट्र भर में हंगामा मच गया है आपके परिवार में से ही कोई एक इन हत्याओं का कारण है इस कष्ट को आप अकेले कैसे जहिल पा रही है जब भी हमारी जिंदगी में कष्ट आए तो हम दुखी हुए लेकिन डरे नहीं पर जब बात हमारे परिवार की आई तो मेरी हिम्मत तूड गई हमने सुना है कि आप एक ट्रस्ट खोलने की सोच रही है माडम उसके बारे में हमें बताएंगी आज इस देश में हमारे परिवार के साथ जो हुआ है वो औरों के साथ भी हो रहा है इसलिए मैं इस घर को बेच कर अपने परिवार के नाम से एक ट्रस्ट खोलना चाहती हूं वो ट्रस्ट अन्याय का सामना करते हुए सबको न्याय दिलाएगी मैं जानती हूँ पर आप उसके लिए फंड कहां से लाएंगी मैंने कुछ फाइनन्शिल इंस्टिटूशन्स में अपलाई भी किया है अभी तक कोई रेस्पॉंस नहीं आया उन्हीं का वेट कर रही हूँ हम लोग कई बरलाचार हो जाते हैं उसे हत्या करने में पांच मिनिट नहीं लगे होंगे लेकिन उसे सजा मिलने में पांच साल लगे अगर हम और भी लेट करेंगे ना तो जनता का हमपर से भरोसा उठ जाएगा कि येस सारी कहें के वेट फॉर फाइब मिनिट्स इन औरतों का विना फाइब मिनिट्स और टेन मिनिट्स कितनी देर कर दी हां यह होस्टल है या ब्यूटी बार्लर खोल रखा है लेडी इस होस्टल ऐसा ही होता है पता नहीं तुम्हें अच्छा मेरी बात छोड़ो अपन मुझे बाहर दिखने वाले गलाइमर में इंट्रेस्ट नहीं है तुम्हें लाठी की जरूरत नहीं है बातों सही मार देते हो मुझे बुलाया क्यों हां बताती हूं अपना पर्स दो यह क्या मेरी फोटो नहीं लगाई किसले रखनी है मेरी फोटो क्यों तुम ना कभी नहीं बदलोगे नीचे जाओ और गाड़ी में बैठो सिग्रेट मत पिना पांच मिट में आ रही हूं चलो चलो सब इस काड़ी में बैठ जाओ ताइम हो रहा है ए तुम तीनों पीछे बैठो बाकी सब लड़कियां एवरेज है ना मैं ही सुन्दर हूँ है न यह सब क्या है हम सब हमारी फ्रेंड के एंगेजमेंट में जा रही है रात को तुम्हारी गाड़ी वापस कर देंगे ठीक है ना तुम्हारी गर्फरेंड सुन्दर है इसलिए टैक्स तो देना ही लएँ चलो चलो नदेंगे तुम्हारे सर कोई टैक्सी या और अटो पकड़ लेंगे तुम्हारे साथ जिसलिए कि मैं न जानूं दिल क्यों ध़ड की प्यार है क्या दिल में जागा प्यार भरा गीत है क्या मनिये तरसे तेरी प्यार में है क्या आखोने देखा एक सपना सजनी तू बन गई है अपनी मेरे खाबों में बसी तू सजनी सा तीरा मुझे को साजन बन गया जन मोका बंदन सामने मेरे रहते भी ढोड़ती तुमको साजन जब होट कापे तो कदम ये बढ़ दे है ऐसा क्यों होता है बता पास तेरे मैं आ गई प्यार तेरा मैं पा गई छुपा लिया तुझको दिल में उसाजन मेरे जानों दिल क्यों धड़के प्यार है क्या दिल में जागां प्यार भरा गीत है क्या मन ये तरसिये तेरे प्यार में है क्या क्या होश मेरे खो बैठा हूँ सांसे बनके तेरे दिल में बसा हूँ मैं माती तेरी संती रही हूँ मन से तुझको अपना चोकी मैं मुझे में बसी हो ये सोचा था सामन आई दिल धड़का था कहीं बे तुम जाती मैं पीछे तेरे आना जा था आँखों ने देखा एक सबना सजनी तुम बन गई है अपनी मेरे खाबों में बसी तु सजनी मैं तेरा साजन में जानों दिल क्यों धड़के प्यार है क्या दिल में जाकां प्यार भरा गीत है क्या हां भाईया याद है क्या पांच साल पहले तुम्हारे शोरूम में चोरी करने आया था तो पैर तोड़ दिये थे मेरे वही पांडू हूं मैं तुम यहां हो तो वहां तुम्हारे इतने महंगे डायमंड्स को कौन समालेगा एक काम करते हैं वो डायमंड्स कहां पर हैं अगर यह बता दो तो मैं वहां जाके ले लेता हूं वहां सही होने वाली है चलो चलो बहीं चलो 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 कैसे हो प्रेसिडेंट के पास तुम्हारी क्षमाय आचना की पेटिशन हमने फॉर्वर्ट कर दी है तुम्हारी मनपसंद मिठाई तुम्हारी मनपसंद मिठाई सार तुम बी लो कल ओड़ेटर सहब मिले थे तुमने सारे शेर्ज डुभईत्रानसफर करने के लिए कहा है उन्हें तुमने लॉकर के बारे में कोई फैसला लिया है क्या चारली बात नहीं करोगे दुबई में रवी को फोन करो हम चल्दी दुबई जाने वाले हैं अरे ये क्या कह रहे हो तुम यहां मुझे कौन मार सकता है साहरा मैं जानता हूँ कि क्या करना है तुम जाओ बोलो चारली यहां से मुझे बाहर लाने के लिए तुम्हें किसी की बेल करानी होगी तुम्हें और तुम्हें और तुम्हें और तुम्हें जेल को देखे वे बहुत दिन हो गया है क्यों भाई तुम्हारे एस्पी साब ने ड्यूटी ज्वाइन की की नहीं सुट्टी पर गए एक महने से ज्यादा हो गया है अभी ट्रीटमेंट चल रहा है सर देखो धर्मा हेल्थ प्रावलम किसे नहीं है मुझे भी तो है लेकिन हम आ रहे हैं काम पर और ड्यूटी भी कर रहे हैं वैसे किसलिए बुलाया मुझे सर जवाब देखो कितने फटक से क्या है कि जरिय कल प्रेश्डिन साब ने चारली की शमयाचना को रिजेक्ट कर दिया है मैंने स्टेट के हो मिनिश्टर साप से भी बात किया है चारली को अगले सोमवार को ही फांसी देनी होगी हमारे पास समय बहुत कम है तुम जाके सारी तैयारियां करो गलत नहीं गलत नहीं संहार करना गलत नहीं है शंक तुम आज बजाओ जो गलती करे उन्हें दंड तो मिलना ही है हर पाप का अंत तो लिखा ही रहता है अधर्म को मारना है धर्म को जगाना है अन्याई को फासी पे चड़ाना ही न्याई है गलत नहीं, गलत नहीं, संगहार करना गलत नहीं, संगहार करना गलत नहीं है, शंक तुम बजाओ आज प्रेसिडन्ट के पास तेरी ख्षमाभीक का पेटिशन रिजेक्ट हुआ है ओर्डर्स आएं, सो उमबार को तुम्हें फासी दी जाएगी गलती पाप सब एक है, एक बार करने से मरने तक किसी का पीछा नहीं छोड़ते ये तिरा डेथ वारंट है, एक बार पढ़ ले और साइन कर दे मैं मरूंगा नहीं कहा था ना मैने तुमसे, समझ में नहीं आता तुम चाहे इस पर दस्तकत करो या ना करो, होनी तो होके रहेगी मारना बहुत आसान था ना, अब मरना बहुत मुश्किल लग रहा है, तो एक मिनिट सोचता ना, तो तेरा परिवार बच जाता जब जान जाने का डर होता है, तो जीने की इच्छा बढ़ जाती है, यह कॉमन है, जब तुम्हें लगा कि मारना गलत नहीं है, तो तेरा मरना भी गलत नहीं है एक अनात की दुख भरी मौत है यह, इससे बत्तर किसी की मौत क्या हो सकती है, अमेरिका पूरी दुनिया को यही दिखाना चाहा रहा है, यह थी अब तक की खास ख़बरें, और ख़बरों के साथ आप से मुलाकात होगी नौबच कर चालिस लेट में, हलो, कौन वीरा बोल सेंट्रल जेल से कॉंस्टेबर बोल रहा हूं, ठीक है, दो दिनों में किसी को फासी देनी है, ठीक है, अभी आ जाओ, हाँ, आया भी मैं, बेटा, ए बेटा, तेरा यह काम मुझे पसंद नहीं है, उनसे कह दे कि तू नहीं आएगा, बोल देना बेटा, तेरा पिताजी मरत से दम तक यही काम करते आए हैं, तू तो लोगों की बद्धुआ मत ले बेटा, देखो मा, फासी देकर जान निकाल रहो है, तुम सोच रही हो, लेकिन फासी देकर धर्म को बचा रहे हैं, यह हमारा विचार है, वैसे भी पिताजी के काम को ही मैं अपनाऊंगा, ऐसे मैं सोच लिया था, यह क्या कर रहे हो विरा, बहुत पुराना हो गया था ना, इसलिए आइलिंग कर रहा था, बहुत साल पहले तेरी पिताजी ने उस सीरिल क्लिर को यही पर फासी पे लटकाया था, उनके बाद अब तू ही कर रहा है यह काम, अरे इसका मतलब तू अपने पि कर रहा हूं, लेकिन मेरी माँ को यह काम बिल्कुल पसंद नहीं है, मैं ही कितने दिनों से सोच रहा था कि पुलावा आएगा, वैसे भी प्रासी पे चलढ़ाना इतना आसान काम नहीं है, इसके लिए बहुत हिमत चाहिए, यह काम इतना आसान नहीं है, आदमे की बामी तो कर रहा हूं कि इस विरा कैसे हो ठीक हो सर यह वीरा सूर्या का बेटा यह मैजिस्ट्रेट सथयर राव है कल फांसे के वकित यह रहेंगे मैं क्यों विरा सब ओके है ना सब ठीक है सर मैंने सब चेक किया है शाम तक काम पूरा हो जाएगा हाटपिट नॉर्मल है, बीपी थोड़ा सा बढ़ा हुआ है, लेकिन आत्मी फिजिकली फिट है, उसने आखरी ख्वाईश बताई कुछ? नहीं सर, कुछ नहीं बोल रहा है है सर, फाइल सर तुम आ गए? क्लास नहीं गई तुम मैं कॉलेज नहीं गई, तुम्हारी छुट्टी है न, इसलिए मैं तुम्हारे साथ टाइम स्पेन करने आ गई वैसे भी हॉस्टल में बैठे बैठे में बोर हो जाती हूँ, इसलिए तुम्हारे पास आ गई दो घंटे का लेक्चर सुनके मुझे थोड़ी न नौकरी करनी है वैसे मेरा होने वाला पती इतना बड़ा जेलर है तो मुझे नौकरी की क्या जरूरा? तुम अगर इसी तरह गुटली मारती रही, तो इंसिटूट वाले तुम्हे निकाल देंगे निकालना है तो निकाल दे, दरसल मैं ही वो कॉलेज छोड़ देना चाती हूँ, तुम्हे एक बात पता है, मेरा हाथ बहुत लखी है, तुम अपनी अच्छी अच्छी कवीता इनरेट करना मैं उन्हें टाइप कर दूँँगी, और फिर देखना तुम कितने बड़े कवी बनते हो, समझे कुछ, तब भी तुम मुझे इतना ही प्यार करोगे ना, या फिर बदल जाओगे, बोलो, चुप क्यों हो, बोलो ना, क्या बोलो, कुछ भी बोलो ना, बोल दू क्या, हां बोल दू, सर, ओफिसे फोन, सर, मैं फिर आता हूं, सर, अगर पिताजी मझे वापस ले जाते, और शादी कर देते तो, बापरे, अगर ले जाते तो मैं वहाँ आ जाता, इतनी हिम्मत कहां से आ गई तुम में, इसके लिए हिम्मत की क्या जरूरत, पता हिम्मत क्या होती है, जब किसी से को फांसी पर चड़ते हुए, डायरेक्ट डिखना पड़ता है न, उसे हिम्मत कहते हैं। सर, टाइम हो रहे है, उसे लिए आए क्या, ओके, चार्ली, समय हो गया है, अगर तुम रेडी हो तो चलते हैं। कर दो चलते हैं। कर दो कर दो कर दो अ. कर दो इंस झाल झाल चार्ली, चार्ली, जावो? जाओ, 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 अब क्या करें हांसी पोस्पोन कर देते हैं सर इसको तो मैं देख लूँगा आखर तुम लोग क्या कर रहे थे आसी से पहले उसे ड्राग कहां से मिल गया यही ड्यूटी करते हो क्या तुम लोग यह बहुत बड़ी गलती हुई है अगर मीडिया वालों को पता चल गया तो बहुत बड़ी प्राब्लम हो जाएगी आगे गलती नहीं होनी चाहिए ओके सर सर मुलाकात के वक्त इस लड़की लिए सीट बोक्स देता चार्ली को इसका नाम सायरा है चाहरी की गल्फरेंड है बैंगलूर में रहती है उसे तुरंट बैंगलूर से यहां बुलाने का बंदवस्त करो ओके सर चाहली को होश आ गया सर उसके ब्लॉक में शिफ्ट करो उसके बाद क्या करना है मैं बताता हूं ठी अब रख लो अब भाईया तुम्हें देखने के उम्मीद नहीं थी पैसे बहाईया तुमने ही मुझे अंदर करवाया था अब तुम ही मेरी बेल करवा के बाहर भेज रहा हो मित्र हो या शत्र मुझे फर्क नहीं पड़ता मैं सिर्फ अपना फाइदा और नुकसान देखता हूं मेरे बाहर जाने से आपको क्या फाइदा वैसे मुझे क्यों बोलाया आपने मेरे साथ एक ढील करोगे पांडू कौन चाहिए मुत्तिमान एक या एक मेंटर को बाई मुत्तिमान से कोई मिलने आया है मैं मुत्तिमान से मिलने आया हूं तू कौन है मेरा नाम पंडू है मुत्तिमान मुझे जानता है तुम मुत्तिमान के भाई हो ना भाई अंदर काम में बिजी है तेरा मेरा कोई पर्सनल प्राब्लम नहीं है सुधाकर मेरी बात मानोगे तो तेरी जान बच जाएगी और जो मुझे चाहिए वो मुझे मिल जाएगा जो चाहिए मैं दे दूँगा चाहिए तो आप ये ठेटर भी ले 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 जाए मुझे छोड़ देजिए तुम कष्ट उठाके कमाते हो और मैं कष्ट दे के कमाता हूँ है इस सफेद कागस के काले अक्षरों की कीमत बारह करोड़ है जो मुझे चाहिए इस पर साइन करो दिना आवाज निकले खत्म कर दो बोड़ी ना मिले जला कर राख कर दो कि नमस्ते भाई पांटू कैसा है तू जेल से कब आया कल ही आया हूं भाई पता चला कि आप मुंबई से आया हो अड़े पे पूछा तो पता चला आप यहां हो पैसे भीया आप यहां के से इस थेटर के मालिक ने कुछ सेटलमेंट कराने के लिए पुलाया था अब उसके इस थेटर को मैंने सेटल कर लिया है बढ़िया है भीया बीज सेंटर में बढ़िया जगा है भाई इस थेटर को तोड़के अच्छा शॉपिंग माल बनाएंगे तो आपकी लाइब सेट हो जाएगी भाई माल बनाने के लिए बाते नहीं पैसे चाहिए होते हैं उतना कमाने के लिए बहुत टाइम लगेगा मैनत से कमाने वालों के लिए समय लगेगा हमारे जैसे लूटने वालों के लिए क्या समय लगेगा बाई, मेरे पास एक अच्छी डील है अगर हम वो करेंगे तो एक मॉल क्या कई मॉल बना सकते हैं ऐसे क्या है वो डायमंड मर्चेंड चारली को फांसी के सजा मिली मैं उसे जेल में मिला दो दिन पहले वो चलाकी से फांसी से बच गया उस चारली ने ही मुझे बेल दिलवाई है मैं जेल से निकलने से पहले उससे मिला था उस वक्त दो डायमंड चुराने के लिए मेरे शुरूम से इतना बड़ा रिस्क लिया था तो में वैसे मेरे पास कुल 90 डायमंड है वो सब मेरे परसनल लॉकर में है अगर तुम मेरा काम करोगे तो आधा तुम्हे मिलेगा मतलब 45 डायमंड पचास करोड के हैं वो डायमंड जो मैं तुम्हें दूँगा वो लॉकर कहा है चारली मेरे लॉकर कहा है कोई नहीं जानता ध्यान से सुनो कुछ दिनों में ये लोग फिर मुझे फासी पे चढ़ाएंगे मैं मरना नहीं चाता मुझे अपनी जान से प्यारी कोई भी चीज नहीं पांडू चाहे कुछ भी करो, कैसे भी करो लेकिन मुझे चीना है तेरी सजा कम करवाई है बाहर जाके तुम्हें मेरी जान बचानी है जाओ, प्लैन रेटी करो अगर सब ठीक रहा तो इस जेल के पूरब की तरफ वाच टावर के पास गुरू वार को तुमहरे पतंग उड़ाना याद रखो 45 डायमेंड्स पूरे 50 करोर 45 डायमेंड्स पूरे 50 करोर और वो बाहर आने के बाद डायमेंड्स देने से मुकर गया तो जिसकी जान खत्रे में होगी वो डायमेंड्स के बारे में नहीं सूचेगा चारली को हम बचाएंगे कैसे हो सुलेमान बहुत दिन बाद मुलाकात हुई ठीक हूँ भाई तुम्हारा ट्रांसफर डियाईजी आफिस में हो गया है मेरे आदमियों ने बताया हाँ भाई जॉइन करके दो साल हो गया डायमेंड्स मर्चंट चारली की फासी के तैयारी चल रही है ना बिलकुल उसकी फासी से जुड़ी हर छोटी से छोटी खाबर मुझे मिलनी चाहिए सुलेमान तुम मेरी मदद करोगे तो तुमारी जिन्दी सेटल हो जाएगी आपके बारे में मुझे मालूम है भाई आप जो बोलेंगे मैं करूँगा काम होने के बाद मेरा भी थोड़ा खायाल रखियेगा भाई तुमी साहरा हो क्या हाँ तेरे चारली को जेल का खाना सूट हो गया लेकिन तेरी दी हुई मिठाई उसे सूट नहीं हुई ऐसा क्यों जवाब दो चारली को ड्रग्स की आदत है क्या कभी-कभी पार्टीज में जाता है तो लेता है उसने तुमसे ड्रग्स लाने को कब कहा लास्ट वीक जब मिलने आई थी तब उसने कहा था पर मुझे लगा था कि वो हमेशा की तरह लेना चाहता है मुझे नहीं पता था कि वो मौट से बचने के लिए मांग रहा है कौन सा ड्रग है? केटामीटर तुमसे कुछ और कहा था क्या? जेल में ड्रग्स लाने के लिए साइरा को कस्टडी में लीजे बताती हूँ चारली मरना नहीं जाता है वो यहां से भाग के हमेशा के लिए दुबई में सेटल होना जाता है पर वो ऐसा कर पाएगा ये मैंने नहीं सोचा था मैं चारली को अच्छी तरह जानती हूँ वो अपनी जान बचाने के लिए किसी भी हद तक जा सकता है तुम चारली को बचाना चाहती थी ना लेकिन अब तुम खुद फस गई हो इसमें मेरा क्या कसूर है मुझे बीच में क्यों फसाया जा रहा है कलतियां अन्जाने में करते हैं जान बूज कर नहीं करते हैं मुझे ये बिल्कुल पसंद नहीं है इसे ले जाओ और बंद कर दो ठीक है सर मैं मरूँगा नहीं जिंदा रहूंगा मैं मरूँगा नहीं का था ना तुम से समझे नहीं ब्लड डिलेशन से ज्यादा बेड डिलेशन्शिप होता है सर उसके लिए कुछ भी कर लेते हैं लोग डाक से लोपन गरवाब ओके सर अगर सब ठीक रहा तो गुरु वार को हरे रंग के पतंग उलाला प्यादाए कर लेवाब कि चानों तरफ ताजी हवा हरे पेड़ कि जीने की इच्छा तुम्हारे अंदर धीरे धीरे बढ़ रही है चार्ली कि इस बार होश्यारी करके तुम मौत से बच गए लेकिन मुझसे नहीं बचोगे कि तेरी मदद की इसलिए तेरी सायरा को भी अंदर डाले अब बचे कुछ दिन इसी अंधरे कमरे में गुजारना जेलर मेरी बात सुनो मुझे इस तरह से डाक सल में रखने से मेरे रास्ते बंद नहीं हो जाएंगे याद रखना तुम मुझे के अंधरे में ठेकेलोगे मैं खुद रौश्णी में नहीं आऊँगा सुरज को भी नहीं देखोंगा जो मैंने सोचा है उसे पूरा करने के बाद ही रौश्णी में आऊँगा जेलर आज से मैं नजर नहीं आऊंगा लेकिन जो खेल मैंने खेला है वो तुम्हें नजर आएगा लड़का स्मार्ट है ना उससे तुम्हें बहुत पसंद आई जानते हो अगर इतना यह पसंद दे तो कर लो शादी शादी में बुलाओंगी खाना खाके जाना गिफ्ट लाना मत भूलना इतने साल तुम्हें क्यों भरोसा किया शिह तुमने यहां लड़के से तो मिलने नही सोच रहें इस टेंशन में मैं बेकार ही भज गई हूं नेक्स वीक डैड़ी ने घर पे बुलाया है शायद शादी पक्की कर देंगे मुझे डर लग रहा है कि तुम्हारी सिच्वेशन समझ सकता हूं कि तुम टेंशन मतलो मैं संभाला हूं कि मैं थोड़ा सब इसी फिर मिलते हैं कि अब अब कि अब कि चारली का दुबारा फासे सटेड़े को दी जाएगी इस बार कोई गलती नहीं होनी चाहिए चारली के परिस्तिति क्या है डाक सेल में रखाए से कि इतने समझदारी अगर पहले दिखाई होती तो यह प्रावलम ही नहीं आती नहीं सर किसी भी आदमी को फिजिकली कंट्रोल कर सकते हैं पर मेंटली कंट्रोल नहीं कर सकते हैं एक मामुली से किर्मिनल को तुम संभाल नहीं पा रहे हो कैसे जेलारू तुम अगर चारली ज कि इस शनिवार तुम्हारी फासी है इस बार नहीं बचोगे चारली बचना चाहिए शनिवार को पक्का है क्या भाई अभी अभी उसकी फाइल देखिए इसलिए मैंने आप लोगों को भुलाया चारली नहीं मरेगा उसके लिए एक प्लान बनाया है मैंने है हम आज ही उस पर काम शुरू करेंगे अगर वह काम हो जाएगा तो हम सब की जिन्दी बतल जाएगी इस मामले में थोड़ा सतर्क रहना होगा क्योंकि हम लोग जिससे ठकरा रहे हैं वह डिपार्टमेंट में राक्षस के नाम से जाना जाता है उसका नाम धर्मा है तो राक है बहिए मेरे को इक बलिदिन हाँ हाँ बहा क्या गाना है इस दिन में सरकार ने उग्रवाधियों को फांसी की सजा दी और उसी दिन फांसी देने वाले जल्लात के परिवार वालों की भी हत्या हो गई लोगों का ये कहना है कि ये पुलिस और उग्रवादियों की मिली भकत है जो जैसा करेगा वैसा ही भरेगा ठीक है न? इस कहानी में भी सेंटीमेंट है फिलिस्तिन में सरकार ने उग्रवादियों को फांसी की सजा दी और उसी दिन फांसी देने वाले जल्लाद के परिवार वालों की भी हत्या हो गई जो जैसा करेगा वैसा ही भरेगा जो जैसा करेगा वैसा ही भरेगा जो जैसा करेगा वैसा ही भरेगा भाई यहाँ पर बैठे वे जो कहा गए नहीं जानता सर पहले कभी नहीं देखा उन्हें मा मा इस चुट तुम्हारे उपर फीठ हो गई कौन बोल रहे हैं कौन है यह जानने की ज़रुरत नहीं है तुम सिर्फ इतना जान लो कल चारली मरेगा तो तुम्हारी माँ भी मरेगी अगर यह बात कोई और जांग का तुम अपनी मां का मरा मुझ देखोंगी अब कौन है मैं नहीं जानता सर लेकिन चारली का जीना बरना मेरे हाथ में नहीं है सर मुझे समझने की कोशिश कीजिए हलो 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 सब कुछ सेट कर दिया है रजस्टार से भी बात कर लिया है अगले गुरुवार को तुम दोनों की शादी है मुझे बस चाहिए एड्रेस प्रूफ आईडी प्रूफ और दो फोटोग्राफ यह मैंने अप्लिकेशन भी रेडी कर दी अच्छे कर लीजिए उस दिन मैं बस दो वर्माल आए और एक मिठाई का डिबाले कराओंगा और क्य हुआ अचारी चौड़ा अचारी चौड़ा अचारी चौड़ा पुझे अचारी का कहा गई है जानती हो मैं नहीं जानती अगर तुम्हें सारी का वापस चाहिए तो तुम्हें मेरा एक काम करना होगा कल तुम्हारे जेल में चारली को फांसी होने वाली है वो नहीं होनी चाहिए अगर चारली मरा तो सारी का भी मरेगी हमारे बारे में जाननी की ज़रूरत नहीं है ज्यादा मत सोचो चारली को बच पिंदा नहीं बचेगी याद रखना हो कौन हो तुम क्या चाहिए तुम्हें चार्ली के जेल में आना के बाद वो किस-किस से मिला मैं सब चालना चाहता हूं और जेंट जी सर्ट तुझे भासे से बचाने के लिए एक लड़की को आगवा किया गया है किसने किया है यह काम तुझे बचाने की कोई कोशिश कर रहा है कौन है वो चल बैट दर बैट साब के सामने बैट बैट वो लेगा ने बिल्कुल यह मेरी जेल है अंदर में जो भी करूं बाहर किसी को पता नहीं चलेगा हांसी चड़ने से पहले ही मरेगा गोली से मार दूंगा बोल बोल सर मैंने पता किया है चारली सिर्फ फेखे आदमी से जेल के अंदर मिला था पांडू पांडू तेरी मदद क्यों कर रहा है पांडू की बाद छोड़ो जेलर तुम मेरी मदद करो तुम्हें जो चाहिए मैं दूंगा है तुम मुझे पैसों से खारीद नहीं पाओगे डायमंड्स तुम्हें उसे डायमंड्स देने का वादा किया अबे बेवकूफ वो डायमंड्स के लिए इतना बड़ा रिस्क यूं लेगा सीधा तेरे घर जाके भी ले सकता है ना जेलर जेलर मेरा लॉकर कहां है कोई नहीं चानता अगर जान भी गए तो बिना मेरे फिंगर्प्रिंट के खुलेगा नहीं जिन्दा रहने के लिए दाओं पे जाज मारा है तो बचेगा नहीं मैं तुझे जीने नहीं दूंगा तेरी फासी कोई नहीं रोक सकता ए चार्ली जो तुझे बचाने आएगा वो खुद अपने मौत के जाल में फंच जाएगा जेल लिश्ट के मुताविक पांडू के घर का पता से लिया है सर लेकिन वो कह रहे हैं को पांडू को नहीं जानते उसने शायद गरत पता दिया है सर इसका नाम पांडू है अभी अभी जेल से रिया हुआ है मुझे यह किसी भी हाल में चाहिए हालो हां दर्मा आसे के तयादी पूरी हो गई थो मिसेर पूछ रहा हुआं वाहाँ सब ठीक है ना यह सर वोड अगर मेरी सेट पडे तो मुझे फोन करना ओके शाह पूरब का उगता सूरज भी यह सूरज हैं पूरब का उगता सूरज। रातों का राजा से निकिये निया एक लिए लड़ने वाला है ये अन्या नसेहने वाला ये तांडो करने वाला श्यूये सर किसी के आगे ना जुकाए बिजली भी गिर जाए कदम पीछे न लेगा ये साथ से लेड़े गा ये इमत वर है जितेगा ये विश्भांड चुपा है शंकर ये ब्रह्मांड इसी में हरी है ये बदला रूप बना इंसान है पूरब का उगता सूरज ये रातों का राजा से निकिये निया एक लिए लड़ने वाला है दर्म को जिताने वाला संकर्प सादक ये पापी को सजा देने वाला ऐसा नायक है पूरब का उगता सूरज ये रातों का राजा से निकिये निया एक लिए लड़ने वाला है रुज्यात दबाया केशव ये तशकंट दबाया कश्यप ये कानून की रक्षा पर जिसका सर, पांडू की हर जगे तलाश की सर, लेकिन उसको कहीं पता नहीं चला सर अब हम क्या करें सर? कल छे बजे चारली की फासी है, उसकी तैयारी करो सर फिर मैडम का क्या? चारली, समय हो गया, चला आओ चला क्या है झाल झाल चंदर शेखर अलियास चारली तुम्हें IPC सेक्षन 302-303 के तहट अदालत ने तुम्हें फांसी की सजा सुनाई है राश्ट पती ने तुम्हारी ख्षमा याचना भी रद्द कर दी है सब आदेशों का पालन करते वे आज तुम्हें फांसी पचड़ाया जा रहा है कर देखर स्ब आदो स्ब्सक्राइब कि यास्ट ते बचे बाख़ थाइ मेलप होई तरैस से तरतर राल नह जा कर भाईबाम कर आतरॉ यह लुह लुह उर्य प्रहुंधeniz जो खेता रृे दिंदा कर दो झाय कि युह ANHU तुम्हें बचाना फरस्ता तुम्हें बहुत ठीक होगी हालो सर फासी के खंबे में कोई प्रॉब्लम आ गई चार्ली की फासी रुक गई सर अखिर माँ हुआ क्या अंदर कोई टेक्निकल प्रॉब्लम आया था सर तुम्हारा धर्मा इस वक्त कहा है जिएर सब अंदर टेक्शन से बात कर रहें सर तुम सब किसी काम के नहीं हो किसी जल्दी खराब नहीं होता सर पुराना होने के कार जाम हो गया होगा या फिर किसी ने जान बुझ कर निकाल दिया होगा इसी वज़े से शेटर खुला नहीं होगा कि तुरंट ठीक करवा दो इसे ठीक है चलता हूं सर सर मलेक तुम आज रिया हो रहे हो ना सारी फॉर्मेलिटीस पूरी हो भी हाँ वो सब पुरा हो गया सर बस जाने से पहले आपसे मिलने आया था उस दिन आपने मेरी मदद की आपकी वज़े से मेरी मां जिन्दा है थैंक्स बोलके आपको छोटा नहीं दिखाना चाहता आपका अहसान में जिन्दगी बर नहीं बोलूगा मां के लिए यहां आया था ना बार जाके अच्छे काम कर मां खुश हो जाएगी ज़रूर सर अब चलता हूं बिना मुझसे पॉमिशन लिए डाक सेल में किसी को आने मत देना ठीक है सर सर डियेज ने आपको बलाया थोई काम अगर नहीं हुआ तो उसके दो कारण होते हैं एक काम नहीं जानना और दूसरा जान भूज़कर गलती करना इन में से कोई एक तो सच्चाई है ट्राइल करते वक्त काम कर रहा था सर ये सब बेकार की बाते मत बोलो चारली के मामले में मुझ पर उपर से बहुत दबाब आ रहा है अब गलती किसी की भी हो सर इसके पूरी जिम्मेदारी मेरी है मैं बहुत दिनों से देख रहा हूं धर्मा तुम्हारे काम करने का धंग मुझे पसंद नहीं आज तक मैंने कोई गलत काम नहीं किया है सर आज से जैसा आप कहेंगे वैसा करूंगा सर स्टॉप इट धर्मा किस कारानी गलती हो ये शाम तक उसका पु वकिल साहब आप ठीक को हैं सर ओके सर क्या उस वासी को पोस्ट मॉन करने के अलावाद आपके पास कोई दूसरा रास्ता नहीं था उस मामले में मैं कुछ भी नहीं कर पाया सारा डिशीजन धर्मा का था सर पांडू के बारे में एक इंफ्रमेशन मिली है वो पुराने कोटे पे बहुत जाया करता था वहां सुर्भी नाम की लड़की से बहुत मिलता था उस लड़की को पकड़ने से सब पता चल जाएगा कुमारी तु मेरी प्यारी ओ प्यारी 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 तु मेरी प्यारी प्यारी तु मेरी प्यारी प्यारी तु मेरी प्यारी प्यारी तु मेरी राज कुमार तुम आओना इस कुमारी का प्यार अपना आलो ना संग मेरे नाचो गाओं सद तुम दो ना कमर मेरी लजकाई होश तेरे उड़ जाए ना आओ राज कुमारी मेरे दिल की प्यारी आया हूँ देरे दिल में तेरी चाहद बने प्यारी आओ राज कुमारी मेरे दिल की प्यारी आया हूँ देरे दिल में देरी चाहद बने प्यारी राज कुमार तुम आओ ना इस कुमारी का प्यार अपना लो ना मैंने ये जवानी मागे तेरे लिए तो दीवाना मेरा लेजा मुझे नजरों से चुराने यो प्यारे आगे तु बढ़ जा स्वर्ग दिखा कैसी शर्म औरानी तु मेरी प्रेम कहानी दोनों मिल जाए बन जाए कहानी आओ राज कुमारी मेरे दिल की प्यारी आया हूँ देरे दिल में तेरी चाहद बने प्यारी आओ राज कुमारी मेरे दिल की प्यारी आया हूँ देरे दिल में देरी जाहद पाने प्यारी राज कुमार तुम आओना इस कुमारी का प्यार अपना लोना अरे कौन है आप सीधिया अंदर चले आ रहे हो यहां इससे पहले कभी नहीं देखा ठीक है पांच मिनिट रुकी है फ्रेश हो के आती हूँ हूँ यह आदमी कहां मिलेगा तुम तुम पुलीस वाली हो गया मैं तो इसे नहीं जानती हूँ करत है यहां दो चाय बोल जिव करता है वही दर्मा एंडा वही अभाए यहां गाड़ी क्यों रोकी एशेन टिम्बर डेपो कहां पर है हमें नहीं पता एशेन टिम्बर डेपो कहां पर सीधे जाके लेफ्ट में जाए वहीं पर होगा एई पांडू कहां है निपू में यह उसे तुरंट फोन करो अरे क्या हो गया कॉल कनेक्ट नहीं हो रही है पांडू वो धर्मा तुम्हें ढूंड़्वया आ रहा है तुम्हांसे जल्दीन देंगल जाओ हालो पांडू हलो टाइगर सुदैनी दे रहा है पांडू, एक मिनट्ट रूखो, मैं बाहर आता हूँ. पांडू, तुम बाहर मत आना, बाहर मत आना, मेरी बात ध्यान से सुनो, वहीं रूखो. अलो, पांडू, अरे, धर्मा वहीं पहुंचता है, रे, अलो, पांडू. अरे, सुनो, एक आदमी मेरे पीछे आ रहा है, उससे समालो. कौंचे यह बे? पांडू का आ है? भाई, कौन, हमारा पांडू क्या? क्यों वे, पांडू अंदर आया है क्या? तुम हमारी बात नुहीं समझोगे, काम की बात करते हैं, पांडू तुम नहीं मिलेगा, हम मिलने भी नहीं देंगे. मैं जिस काम के लिए आया हूँ, वह करके रहूँगा, उसके लिए मुझे तुमारी पर्मिशन नहीं चाहिए. तुम उसका पता बताओगे या मैं खुद उससे ढूंड लूँ अरे साब को ढूंडने आये हैं चलो दिखाते हैं कि हिम्मत है तो पास आओ डरने वाले बाहर जाओ इसके आगे तुम्हारी मर्जी हाई लूँ चाइएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएए झाल... जए्ट झाल वुछ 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 वी अुछ वुछ वुछ पांडू कहां है उसका तेरे साथ क्या संबंद है वो यहां दारू पीने आता है इतना है जानता हूं और उसके बारे में कुछ नहीं पता अभी वो कहां है गुडाउन में चुपा हुआ है कि अगर धर्मा मुझे ढूंडते हुए आया यहां से बागते हैं जल्दी चलो जानता हूं मैं मझबूरूं पन्दू वह दर्मा तुम्हारे बारे में जान गया है वह तुमसे सच उगलवा लेगा तुम्हारे मरने से हमें दो फायदे होंगे तेरे मरने से उस धर्मा का हम तक पहुँचने का लिंक खतम हो जाएगा हम लोग भी फस जाएंगे लेकिन अब कुछ नहीं होगा दूसरा तुझे मिलने वाला हिस्सा भी हमारा हो जाएगा पांडो पांडो उट जा पांडो है पांडो पांडो कि अगला कदम कैसे डालेगा कदम कदम बढ़ते हुए यहां तक आया कदम रुक गया है अगला कदम कैसे डालेगा मगर मच की तरह इनसान एक दूसरे को खतम करने की सोचता है तो कदम रुक गया है आगे का कदम कैसे डालेगा जनता जंगल में फंसकर अन्याय का अंतिम संसकार करते हुए दुख भरे दिल से कुछ न कर पाते हुए कदम रुख गया है आगे कदम कैसे डालेगा मैं संद्यान उसका जनलिस्ट हूँ इवनिंग एडिशन ज्याद लिखता हूँ मेरा नाम को बर्धन है बोलो चारली को कब फासी दे रहे हैं आप लोग जाओ यहां से ब्लीज बताओ ना तुम्हारा बहुत पुन्य होगा पुन्य मुझे नहीं चाहिए बॉनिकर हाथ में खुजली हो रही है भाई मेरा एक डाउट है जब मेहनत की कमाई लोग हजम नहीं कर पाते हैं और यहां आप सीधे रिश्वत मांग रहे हैं आपको हजम होगा क्या इसको देखो हमारे ही बुराई करता रहता है एक खबर के लिए रिश्वत मांग रहे हैं तुम अपनी नियूस पेपर फ्री म कि आभाई में नहीं आना है अरे आपका नाम क्यों आएगा सर उसके लिए इक आदमी है उसके नाम से डाल दूंगा मेरे गलफेंड बेट का है कैसे ओ धर्मा वैसे सारी का के विना कैसे ठीक रह सकते हो उब अनल तुम अखे तुम्हें क्या चाहिए सारी का है क्या नाम है शांत धर्मा, शांत हो जा, पांडु को मैं हमेशा समझाता रहा कि वो जादा बाहर ना खुमे, लेकिन वो माना ही नहीं, मेरी बात ना मानके वो मर गया, अगर तुम भी मेरी बात नहीं मानोगे, तो मैं सारिका को मार दूगा है, कौन है बे तू, परदे के पीछे छुपके लड़की को बीच में रखके खेलना ठीक नहीं है, तुम मर्द है तो सामने आकर जीत कर दिखा, इतना गुस्सा ठीक नहीं धर्मा ए, जब समस्या मेरी नहीं होती तो मैं छोड़ता नहीं हूँ, और ये समस्या तो मेरी है सारिका को बचाने के लिए मेरी बात माननो न ज़रूरत पड़े तो कुछ भी कर सकता हूँ, एक और बात याद रखना, मेरा टाइमिंग धोका नहीं देता, तेरे समझने से पहले सब खत्म हो जाएगा मतलब तेरे डराने से मैं डर जाओंगा क्या? तू ही नहीं, तेरे पूरे गैंग को खतम कर दूँगा मैं क्या कर लेगा तू? मेरे डिसिजन्स तुझे बहुत भारी बढ़ेंगे सुनो धर्मा, तेरे जैसे कितनों को मैं हर रोज देखता हूँ तू रोज बहुतों को देखता होगा लेकिन मरने से पहले सिर्फ मेरा चैरा देखेगा आखिर तू समझता क्या है? एक बात चान ले तू मेरे बारे में नहीं जानता तुझे मार कर तेरे बारे में विस्तार से जान लूँगा मैं धर्मा बेकार की बाते छोड़ो अब काम की बात करते हैं चारली को मुझे सौप दो और सारीका को ले जाओ ए चारली के बात छोड़ दे सारीका को चुप चाप मेरे हवाले कर दे मैं तुझे छोड़ दूँगा यानि तू मेरी बात नहीं मानेगा आखरी बार मेरी बात सुन लो, मैं तुम्हें दो दिन का टाइम देता हूँ, मुझे चारली चाहिए, क्या करना है अब तुम्हें डिसाइड करो हे मेरी बात सुन हर आदमी किसी ना किसी के आगे जुकता है, लेकिन ये उनमे से नहीं है, सिमगार निकालके फैंक दो उसे दो दिन का टाइम दिया है, उसके बाद क्या करना है ये मैं सोचूँगा चाचा जी, रुकिए ना, चाचा एई, मेरी बेटी कहा है, अरे चार दिनों से मेरी बेटी सारी का गायब है, मॉबाहिल भी काम नहीं कर रहा है चाचा प्लीज चाचा मेरी बात तो सुने चाचा तो सुनू तेरी बात इसने सारीका के लिए मुझे वार्मिंग दिया था मुझे पता है इसी में सारीका को कहीं छुपाया है मेरी बात तो सुनिये सर सारीका मेरे पास है लेकिन सारीका को आपके पास सौपने की जिम्मेदार मेरी है मुझ पर भरोसा रखे मैं उसे कुछ नहीं होने दूँगा उसके बारे में सोच कर आप इस वक बहुत डर रहे हैं यह मैं समझ सकता हूं सर मुझे थोड़ा वक्त चाहिए सब्सक्राइब मेरा वादा है मैं आपके बेटी को वापस ले आऊँगा ट्रस्ट मी सार यहां का काम खत्म हो गया क्या चलो तुरंट उस मीटिंग का यहां हूं चलो मैं काम कर रहा हूं काम कैसा काम हमेशा जेल में बंद उन कैदियों के बारे में ही सोचते रहते हो और मैं तुम्हारी याद में अकिली जीती रहती हूं कभी सोचा तुमने इस बारे में मुझे कुछ हो जाए तो बोलो कम से कम तब तो मुझे बचाने आओगे या फिर तब भी मुझे डाटोगे अब कुछ अच्छा लगता नहीं तू नहीं तो ये जीवान कुछ भी नहीं तुझ पे सर रखके सोया में तेरी आदब दुम्हारी अब यह अभी अभी मंदिर से ला रहे हूं रक्षा के लिए इससे हमिशा बांद के रखना दिल पे खूरे को खाव किया तेरी आदब मुझे को सब्दाती अब कुछ अच्छा लगता नहीं तो यह अच्छा लगता नहीं तो नहीं तो यह जीवान कुछ भी नहीं मेरी सांसे तेरा बेचा तरी मेरी धड़कनों में तुम असती मेरे पास ना हो कर मुझे यू लगे मेरे पास कहीं तुम रहती हो मैं तुम्हें फिर बात में बुलाओंगा जावाली मैं वेट करता हूं मॉर्निंग की मीटिंग अटाइन करके आ रहा हूं तुम्हें वेजाक सेंट्रल जेल के एसपे से सुबह बात की है कल सुबह चारली को शिप्ट कर रहे हैं वहां हम लोग तुम आज से अपने नई पोस्ट को जोईन कर लो दर्मा सर्व चारली के शिप्टिंग एक सीर्केट आपरेशन है उससे कॉन्फिडेंशल रखना होगा तुम्हें ओके सर्व कि अग्वार का फ्रंट पिश पूरा खाली है कोई मैटर नहीं है क्या करूं यह जो आर्टिकल इसी को बड़ा करके छाप दे देख कहीं भी खाली जगा मत छोड़ना तल जाबी ठीक है किसी छोटे पेपर का जर्नलिस्ट होने साथ चाहा है कि किसी बड़े पेपर में बॉय बन जाओं अरे इतनी रात को कौन है हेलो संध्या न्यूज अरे भाई एक मिनिट प्रिंटिंग अभी बंद कर दे फ्रंट पेज का मैटर मिल गया है यह देखो चारली को वेजाक सेंट्रल जेल भेजने वाली खबर सही है वाई शिट टाइगर धर्मा को फोन करो भाई मेरी बात पर जरा गौर फर्माईए इस वक्त धर्मा को कॉल करना अच्छा नहीं है कैदी को जेल के अंदर से चुडाने की बजाए बाहर से चुडाना हमारे लिए आसान होगा चारली को सिप्ट करते वक्त उन पर अटेक करके चुडा लेंगे भाई ये खुश खबरी है धर्मा का सेंट्रल जेल से ट्रांसफर हो गया है अब चारली धर्मा के कंट्रोल में नहीं है ये हमारे लिए बहुत अच्छी बात है हमारा काम हो जाय तो उस सारीका की भी खबर लेंगे आप हमारी बात पर गौर कीजिए भाई सर चारली को वैजाक शिप्ट कर रहे हो ना सितरम चारली मामुली आदमी नहीं है बहुत चालाक आदमी है अगर छोटी सी भी गलती हुई तो वो उसका बड़ा फायदा उठा लेगा डोंट वरी सर चारली का शिप्टिंग सोच समझ के प्लैन किया है पॉस्टनल स्कॉट में मैं ही जाओंगा सर वेरी गुड तुम पर मुझे पूरा भरोसा है इसलिए चारली का जिम्मा मैंने तुम्हें सौपा है देखो काम खतम होते ही मुझे फौन करना फिर से कह रहा और इस तरह हम लोग चारली को बचा कर उसके लौकर की जगे पर ले जाएंगे वहां अपने हिस्से के डाइमंड्स लेकर सब आधे घंटे के अंदर अपने अपने रास्ते चले जाएंगे कुछ दिनों तक हम लोग एक दूसरे से नहीं मिलेंगे टाइगर अपने सभी वारे लिए बहुत खास है कि यह प्लान बिल्कुल ठीक लग रहा है लेकिन आखिर में चेंज है चारली को वहां ले जाने के बाद हम अपना हिस्सा बाट लेंगे लेकिन एक और बात चारली के बारे में चारली फांसी से तो बच जाएगा लेकिन हमारे हाथों नहीं बचे को मैं खत्म कर दूँगा उसका हिस्सा भी हमारा होगा जब मौका है तो उसका फायदा हम क्यों नूठाएं हमें भी तुएश करना है हुँँँँच सुखचे थायदा व करता से यूड़ा है वख आईब दोगना सगाधना भुख ए उगाधना झाना भूज ए लूऑना झाना झाना हुआएग्ग। प्रॉटे प्रोपस भुड़ा करे दो हुड़ा है पह लयमा हैं.. वहाज ए लिव गटज के लिव साइस लद एक के लिवल अवाद लुझ लखा Großक लग्झे के लुड़ लग्फे लगavez लग्ड़ लग्ढ़ र्प पिर फ्स waking प्राउम हो इडने हो इडने हो आप रज हो इडने है c попытष में आखा हिए हैं दो आज रहा हिो दोग्स हुआ हैं द० simulated इडने हो है दो दो आघ दो ज आखएमोंह और हो उडने हो इडने हो हम एका लदे समय हम ए्यार। चलो चलो जलो धे लिछ्ट इष्ट रॉष्ट इसको महारे! बित्र प्रभाओ जल्दी चलो, तुम इसे लेकर इस तरफ जाओ, जल्दी जाओ, तुम लोग इस तरफ जाओ, इस तरफ, जल्दी करो, चलो सर, और फोर्स बंगानी पढ़ेगी, यह सिचेशन हैंडल नहीं हो रही है सार, कॉल किजिए सर जल्दी सर जाओ. बाओ, जाओ! जल्लासब Luc- जल्दी मेंगानी बाओ! चलो भाई इधर आओ तुम चार्ली को लेकर गाडी के पास पहुँझो मैं आता हो ओके भाई चलो जली करो चलो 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 जली करो जली करो अरी ये दो बहुत पासागे चलो बागो जली करो सारी कहा है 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 इधर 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 आ सारी कहा चाहिए न चलो आजा आजा हाँ औरे आना तारी कहा चाहिए ना आजा आजा हाँ यहां चुकते है सारिका कहां है कहां है सारिका रामपूर संध्या थेठर तुझा कर भाई को बचा हां भाई चारली भाई क्या हुआ भाई चारली हमसे ज्यादा होशिया निकला चारली को मैं खात्म कर देंगा उसका हिस्सा भी हमारा होगा हमें भी तुए इस करना है अगर दर्मा प्लीज मुझे छोड़ दो मुझे माप कर दो मैंने सरेंडर कर दिया मुझे मत मारो मुझे माप कर दो प्लीज दर्मा आसुरम मैंने जो सुन पूंचायँ सै यह क्या हाँ सर, हमारी वेहिकल पर अटेक हुआ है सर, चारली यहां से भाग गया है, और उसे भागे ज़्यादा समय नहीं हुआ है सर, वो जितना भी भागे, 40 किलोमेटर रेडियस के अंदर ही होगा सर, इमिजेटली सारे पोलिस टेशन में खबर भेज दीजे सर, पूरे शेहर में ह तर्बाँ आदव, सर, सारी का को घर ले जाओ, ओके सर, जाओ, दरो में, चलिए मेडम, और फिर तुम, मैं बचा हुआ काम पूरा करके आता, तुम जाओ, आए मेडम, आए ना, अला, कर सोच आओ, अला, अलाओ, आए और न्यक्ति, ले दा दो, आधो, आधो ुअ, जाओ, इस सरानाा, पाय जॉसके टो, आधो आधो आधि प्याक आधो, आधो, दो, आधो लेकर आया हो मैडम दर्वाजा खोलिए मैडम भिज्दी कभी अगज़ आप गज़ आपने साव चारली भाग गया है स्टेट में पूरा हाय अलेट कर दिया गया है तुमने जैसे बताया था वह जरूर प्लान कर रहा होगा दुबाई भागने के लिए अकेले क्यों तुम्हें दुख हो रहा है अक्या वो तुम्हें अकेले छोड़कर अरहा है उसे सिर्फ अपनी जान प्यारिया है और कोई नहीं तुम्हें एक option दे रहा हूं साहरा, तुम अगर मेरी मदद करोगी तो तुम्हें जिल से बाहर भेज दूगा, अच्छी तरह से सोच लो, यहीं पर रहोगी या फिर बाहर जाकर अपने life जियोगी मुझे क्या करना होगा चारली अपने diamonds कलेक्ट करने के लिए, वो locker खोलने के लिए जरूर जाएगा वो locker कहाँ पर है चारली का आउटसकर्स में एक secret guest house है, उसका locker वहीं होगा सर, मैं यहाँ guest house सिलक्षमिन बोल रहा हूँ बोलो लक्षमिन चारली का guest house चेक कर रहे हम यहाँ यहाँ पर उसका locker खुला हुआ है सर, लगता हुआ है यहाँ से सब कुछ लेके चला गया फिंगरप्रिंट चेक करके देखा हमने, वो match हो रहा है सर आरी शोर यह सर तुमने जो चारली का एड्रस दिया था, मेरे आद्मियों के पहुँचने से पहले वो locker खाली करके भाग गया दर्मा, कल चारली का वहाँ से भाग जाना, और इस पॉर्ट पर मारे गए लोगों के बारे में इंक्वारी बैठाई गई है तुमसे एक सवाल पूशता हूँ कल इस पॉर्ट पर जो लोग मारे गए उन्हें देख कर मेरे दिमाग में एक डाउट आया है तुम्हें उन लोगों के एरेश्ट करना चाहिए था लेकिन ऐसा न करके तुमने उन्हें मार डाला, ऐसा क्यों किया? धर्वा, मेरे इस सवाल का जवाब तुम मुझे दो या न दो लेकिन कमेटी को जवाब देना पड़ेगा बी प्रिपेरड फ़र देट नेम धरम तेजा, डेट अब जॉइनिंग जुलाई 25 तूटाउज़न नाई 6 years experience, 4 transfers कहीं पर भी दो साल से ज़्यादा काम नहीं कर पाये कल चारली जिस स्पोर्ट से मिस हुआ, उस वक्त आप वहाँ क्या कर रहे थे? आउट्सकर्ट्स में काम से गया था इन में से किसी को आपने देखा है क्या? नहीं सर कौन हो सकते हैं ये लोग? चारली के आदमी हो सकते हैं चारली के ये आदमी हैं, आप ये कैसे कह सकते हैं? चारली को बचाने की कोशिश तो उसके ही आदमी करेंगे आप उन्हें वहाँ अरेस्ट भी तो कर सकते थे लेकिन शूट करके मार क्यों डाला? वहाँ पर जितने भी आदमी मरे हैं, सब शातिर गुनेगार थे चाहे तो चेक कर लीजे, वो कानून को नहीं मिलेंगे मिलेंगे तो भी उन्हें सजा नहीं मिलेगी, बच जाएंगे सब के सब आप एक responsible officer की तरह जवाब नहीं दे रहे हैं मिश्टर धर्बा, आप बताएंगे कि चारली के भाग जाने में किसके गलती हो सकती है उसके भाग जाने के बाद ये सब सोच के फाइदा क्या? आप रूल्स के खिलाब जाने मानते हैं क्या? मानता हूँ, लेकिन मेरे हिसाब से मैंने कोई खलती नहीं किया मैं बुराई सेह नहीं सकता सुना है आपके डिपार्टमेंट में, आपको राक्षस बुलाते हैं, क्या ये सच है? आपके सारे सवाल खत्मों गए हैं, सर मिश्टर धर्मा, चारली में सुआ, उस स्वाट में बिना पर्मिशन आपने वेपन्स यूज किये और आप उन्हें अरिस्ट कर सकते थे, फिर भी आपने उन्हें मार डाला, इसलिए हम आपको सस्पेंट करते हैं, यू आ सस्पेंड़ेड अंटिल आउर फॉदर ओर्रस सस्पेंड करना है तो कर दीजिए, लेकिन चारली जैसे क्रिमिनल को पकड़ने के बाद, जेल में उसके महमाद नवाजी मत कीजिए, रूस को थोड़ा साइड में रखके, गोली से उड़ा दीजिए चारली के केस को डेपार्टमेंट समभाल लेगा, यू केन लेग नाव मैं सोचती थी मेरा होने वाला पती एक सिंसिया जिलर है, ये नहीं सोचा था कि वो एक सस्पेंड़ेड जिलर भी होगा मा और पिताजी मुझे देखके बहुत खुश हो जाएंगे क्या है, इतने डल क्यों हो, सारी प्रॉब्लम सॉल्व हो गई ना नहीं, थोड़ा और बाकी है क्या हुआ, कहां जा रहे हो अभी बताता हूँ मुझे अकेले छोड़के कहां जा रहे हो कार में ही बैठी रहे ना, बार मता ना धर्मा स्टेट कौवर्मेंट चारली को ढूड़ने में कोई कसर नहीं छोड़ेगी हमें चारली का पता जो भी बताएगा हम उसे पांच लाख रुपे इनाम में देंगे बहुत जल्द हम चारली को पकड़ लेंगे बहुत जल्द हम चारली कौ़गी हम दो जाम चारली को स्टेश जाम जाम हम हाँ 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 जाने के लिए बदन से तीन लिटर खून बैना चाहिए तेरा अभी इतना नहीं बहाए तुझे बिना मारे मैंने यहां क्यों रखा यही सोच रहा होगा ना तुमने जो जगह बताई वहां सारी का है यह नहीं कंफर्म करें बिना कैसे मार सकता हूं तुझे धर्मा पानी बहुत प्यास लगी है पानी पानी गलती की है मैंने धर्मा लैमेंट्स की लालच में गलती की मुझे छोड़तो कोई भी लालच में आया गलती करें धर्मा कभी गलती नहीं करता और करने भी नहीं देता धर्मा तुम्हें जो भी चाहिए वह दूंगा मैं प्लीज सोड़ दो छोड़ूंगा न हीन सिर्फ तुझेहींने किसी को भी नहीं चोड़ूंगा मैं देञ्जर एंज अपिसर हो तुझे एक शॉकिंग निव्स देता हूं मैं मैंने उस चारली को भी नहीं छोड़ा वहीं पर उसे मार रहा उस दिन शेडियूल के मुताबिक चारली को फांसी दे दी गए चारली के मरने के बाद मैजिस्ट्रेट और वीरा कुछ छुपा नहीं पाए मुझे सब बता दिया कि तुम लोगों ने उन्हें कैसे ट्रैप किया मैंने उनसे बात की चारली के मरने की खबर बाहर नहीं आने दी टेकनिकल रीजन बता दिया और जो वैजाग शिफ्ट कर रहे थे मलेक उसी दिन रिलीज हुए मलिक को चारली के डाक सेल में डाल दिया गया था मलिक मेरे एक मदद करोगे बोलीने सर दियाए जी ने मरे हुए चारली को वाइजएक शिफ्ट करने को बोला जो मर गया उसे कहां शिफ्ट करूंगा इसलिए मैंने और सितराम ने ये प्लान बनाया संध्या न्यूज पेपर में खबर भी मैंने भेजी थी हेलो संध्या नीज बोलिए पासी से बज़ गया चारली को वाइजएक शिफ्ट कर रहे हैं अरे भाई एक मिनिट प्रिंटिंग अभी रोक दो न्यूज मिलने पर तो चुप नहीं रहेगा अटेक तो करेगा ही तुने किया पकड़ा गया हमने सबको बताया कि चारली भाग गया वाट्स कोईग ओन हमारी वेहिकल पर अटेक हुआ है सर चारली यहां से भाग गया है इमिजेटली सारे पुलिस टेशन में खबर बेज दीजिए सर सारी कर बचा लिया और साथ में वीरा की मा को भी मैजिस्टर्ट के बेटे को वापस ले आया है चैनल्हका को मेरे सारे प्रॉब्लेंस सॉल्व कर लिए मैं ने भी चैनली के डैमन्स को क्या हुआ है जिस जगे की कीमत नहीं वाँ कीमती चार्ली के लॉकर का एड्रेस जान लिया। उसके बाद मरे हुए चार्ली का हाथ कटवाया। पुलीस के आने से पहले चार्ली के फिंगर प्रिंट से चार्ली का लॉकर पूरा खाली कर लिया। तेरा क्रिमिनल ब्रेन जब इतना तेज काम करता है तो पुलिस वाले का ब्रेन कितना तेज होना चाहिए मेरा बस एक इस सिद्धान्थ है जो गलती करता है उसे सजा मिलनी चाहिए तुम्हारी गलतियां माफी के लायक नहीं मेरी नजर में तुम सब जीने के लायक ही नहीं हो तभी सजा दी है तू शाय जानता ही होगा मौत की सजा तीन तरह के होती है पहली फांसी की सजा दूसरी प्रोड पे गोली चला के कुत्तों की मौत मारना तीसरी मारने का तरीका ना बताते हुए साइलेंटली मार देना मैंने बताया था ना मेरा टाइमिंग बिलकुल अलग है तेरे समझने से पहले सब खत्म हो जाएगा अलो धर्बा बड़े दिनों बाद मुझे छुट्टी मिलिये हैं सब ठेक तो है ना सब ओके सर चार्ली की बॉड़ी का तुमने क्या किया आउट्सकर्स में जला दिया सर दिया जी को तुम पर कोई शक तो नहीं हो ना गेड़्डा बहुत होशयर है सर लेकिन हम ज़्याद होशयर निकले सब हमारे प्लैन के मुताबिक हुआ सारिका कैसी है क्या हुआ सेट हो गई सर अब उसी के घर जा रहे है गुड़ धर्मा तुम्हारे इस कदम से सारिका की जिंदगी खतरे में पड़ जाएगी यह सोचके डर रहा था धर्मा डाइमंड्स का क्या किया तुमन क्या क्या रहे था है, कर दोरी। इस बैग में डायमंड्स, गोल्ड बिस्किट्स और कैश है। यह आपके अपनों को वापस नहीं ला सकते हैं। लेकिन आपने जो ट्रस्ट शुरू किया है उसके काम आएंगे। जीतार के हर खेल में, हर पल तडपते हुए नरक देखने वाले हर एक के काम आएंगे। यह ड दुनिया के लिए चारली भाग गया है और जिन्दा है यह एक जूट है। सच सिर्फ आप ही जानती हैं। आखिर में न्याय की जीत होगी होनी चाहिए। मेरे बारे में जानने की कोशिश मत कीजिए। हम कभी मिले नहीं। अनन्द है यह अनन्द है यह सब की बुनियाद है यह पाप की सजा है यह न्याय के लिए रक्षा है यह रास्ता न जानने वाली दीक्षा है यह सर न जुकाने वाली दक्षता है यह इतिहास का कोई भी पन्ना खोलो तो सर न जुकाने वाली दीक्षा है यह धर्म है यह धर हाँ बाबरे पूरा टाइप कर दिया कि तुम्हारे जेल सुपरिंटेंडेंडेंस आपका फोन आये था उन्होंने नेलोर जेल सुपरिंटेंडेंडेंडेंडेंस का चार्ट समाल लिया है तुम्हारा सस्पेंशन और कैंसल करवा के तुम्हारी पोस्टिंग भी वहां करवा नेक्स्ट वीक तुम्हें ड्यूटी जॉइन करने को कहा है उन्होंने वैसे तुम्हानी लास्ट कविता भी पूरी हो गई तो अब अपनी बुक का नाम क्या रखोगे मेरे अटिट्यूड के वजए से सभी मुझे राक्षस कहके बुलाते हैं उसी की याद में ये नाम रखोंगा मैं क्या नाम असुर मुझे बुलाते हैं युद्ध कर ले तुई वीर है हिमत तुझ मैं ही वसी वीरा मार बापियों को भगाया मार दुस्तों को दून भगाया दुच्चे जोट कराया उनको मार मार के तून भगाया यहा एक खातिर लड़ने वाला धुल्मों को अंत करने वाला जोर डाकवों का विनाशी हिमत वीर है युद कर ले तू वीर है युद कर ले तू वीर है युद कर ले तू शादा युद कर ले वीर है